नमस्कार दोस्तों, आज बताने वाला हूँ कैसे आप gst number से company की सारी डिटेल निकाल सकते हैं, जैसे company का नाम, एड्रेस, कौन-कौन से आइटम में डील करता है और भी बहुत कुछ। वो भी बस सिर्फ Gst number से मिनटों में निकाल सकते हैं। करना क्या होगा, गूगल पे आएंगे, यहाँ लिखना होगा आपको gst पोर्टल। पहले ही पेज पे दिख जाएगा आपको पोर्टल का लिंक, G S T dot G O V dot in. इस साइट पे आना है, यहाँ से जाना है सर्च टैक्स पेयर पे और यहाँ पे सर्च बाय GSTN। देखो सर्च करने के दो ऑप्शन है, pan number के थ्रू सर्च कर सकते हो company की डिटेल और Gst number के थ्रू कर सकते हो। मैं दोनों ही तरीका आपको बताऊंगा कि कैसे आप pan number या, या फिर Gst number का यूज़ करके आप सर्च कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे Gst number का यूज़ करके। देखो Gst number का यूज़ करके करने के लिए आपको सर्च बाय GSTN पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे company का केवल Gst number लिखेंगे, ठीक है। तो चलिए लिख लेते हैं। उससे पहले बताना चाहूँगा, जो भी भाई बंधु मेरे चैनल पे पहली बार हैं, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए ताकि इस तरह का content आपको मिल सके। दोस्तों ये लिख लिया मैंने Gst number। अभी क्या करना है, उसके बाद यहाँ पे लिखना है कैप्चा कोड। चलिए कैप्चा कोड लिख लेते हैं। कैप्चा कोड लिख लिया, अभी सर्च पे क्लिक करेंगे। देखो सर्च पे क्लिक करते के साथ ही यहाँ पे आ गया ट्रेड नेम, मतलब कि company का नाम, ठीक है, और ये legal पर्सन आ गया, ठीक है। बिजनेस कौन सी है, प्रोप्राइटरशिप है, और इसका Gst number अभी तक एक्टिव है। देखो अगर यहाँ पे एक्टिव होगा तो एक्टिव लिखा होगा, कैंसिल होगा तो कैंसिल। रेगुलर टैक्स पेयर है, यहाँ पे दो तीन तरह के हैं, रेगुलर, कॉम्पोजिशन, और जिनके पास यूनिक नंबर है, जनरली एम्बेसी वगैरह आते हैं इसके अंदर। उसके बाद इसका एडमिनिस्ट्रेशन जुडिक्शन आ जाएगा, कौन से जुडिक्शन के अंदर आता है, और ये पे बिजनेस का एड्रेस भी आ जाएगा। देख सकते हैं यहाँ आता है बिजनेस का एड्रेस। आपको यहाँ से इसकी बिजनेस एक्टिविटीज़ पता चल जाएगी कि बिजनेस एक्टिविटीज़ क्या है, ठीक है। जैसे कि मैन्युफैक्चर है, ये जो कोर बिजनेस एक्टिविटीज़ है, और नेचर ऑफ बिजनेस जो है वो वर्क कॉन्ट्रैक्ट भी करता है, इंपोर्ट भी करता है, रिटेल बिजनेस भी है, सप्लायर ऑफ सर्विस भी है। एडिशनल ट्रेड नेम देखना है तो व्यू पे क्लिक करेंगे, अगर कोई एडिशनल ट्रेड नेम होगा तो यहाँ दिख जाएगा। फिलहाल के लिए अभी इसके पास एडिशनल ट्रेड नेम नहीं है, additional trade name not available बता रहा है, मतलब एडिशनल ट्रेड नेम नहीं है इसके पास। अभी कौन से गुड्स एंड सर्विसेज के अंदर डील करता है, आपको यहाँ से उसकी डिटेल मिल जाएगी। देख सकते हैं ये हो गया एच एस एन कोड, कौन कौन से आइटम में डील करता है, आइटम का नाम, सर्विसेज में कौन से डील करता है, तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका एच एस एन कोड और यह है इसकी सर्विसेज। फाइलिंग देखना है कि ये रिटर्न फाइलिंग, अ, करता है प्रॉपर या नहीं, तो शो फाइलिंग टेबल पे क्लिक करेंगे। देख सकते हैं ये टाइमली अपनी G S T R three B और आर वन फाइल कर रहा है, एनुअल रिटर्न भी टाइमली फाइल कर रहा है, नाइन सी भी टाइमली फाइल कर रहा है। रिटर्न की फ्रिक्वेंसी को चेक करना चाहते हैं, इस पर क्लिक कर लो। देखो ये है फ्रिक्वेंसी, जहाँ पे बता रहा है कि फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस की अप्रैल से जून क्वार्टरली है, जुलाई सितंबर क्वार्टरली है। क्वार्टरली रिटर्न फाइलर है। तो यहाँ से आपको इसकी फ्रिक्वेंसी भी पता चल जाएगी कि क्वार्टरली फाइल कर रहा है रिटर्न या मंथली फाइल कर रहा है। तो ये कंप्लीट डिटेल ऐसे निकाल सकते हैं Gst number के थ्रू। ठीक है, अब बताता हूँ मैं आपको pan number के थ्रू कैसे सर्च कर सकते हैं। यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे सर्च बाई पैन पे क्लिक करेंगे। देखो यहाँ पे आपको लिखना होता है pan number, जिसका भी आप सर्च कर रहे हैं। ये pan number लिख दिया मैंने, अभी कैप्चा कोड लिखूंगा। कैप्चा कोड लिख दिया, सर्च पे क्लिक कर दिया। देखो जैसे लिखेंगे बताता है कि इस pan number पे ये Gst number अलॉट है और एक्टिव है। ठीक है, आपको इसकी डिटेल चेक करनी है, क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करोगे फिर दोबारा से यहाँ कैप्चा कोड लिखना होगा और उसके बाद सर्च पे क्लिक कर देंगे। तो देखो यहाँ से डिटेल आ जाएगी सारी, जैसे अभी मैंने पहले आपको बताया Gst number का यूज़ करके, सेम डिटेल सारी वो आ जाएगी जो Gst number पर बता रहा था। तो ऐसे आप pan number और Gst number का यूज़ करके company की डिटेल को सर्च कर सकते हो ऑनलाइन। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।